नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं आज हम katori cake बनाएंगे। उसके लिए हमने एक कप दूध लिया है और दूध एकदम मतलब जैसे हम फूक फूक के पी सकते हैं, मतलब फूक के नहीं, उतना भी गर्म नहीं, नॉर्मल गर्म जितना कि हम पी सकते हैं उतना गर्म होना चाहिए दूध। और उसमें हम स्वाद के हिसाब से चीनी डालेंगे। मतलब आप लोग ज़्यादा मीठा खाते हो तो ज़्यादा डालिएगा, कम खाते हो तो कम डालिएगा। और उसको घोल लेंगे अच्छे से दूध में चीनी को। उसके बाद एक कप suji लिया है मैंने, ग्राम में ढाई सौ ग्राम होगा उतना हमने suji लिया है। दो से ढाई ग्राम होगा, ढाई सौ ग्राम या दो सौ ग्राम, वज़न नहीं किया हमने, हिसाब से ही लिया है। तो उनको हम घोल लेंगे और देख सकते हैं, आपको देख के लग रहा होगा कि बैटर बहुत पतला है, तो पतला नहीं है ये। suji को हम दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे तो एकदम दूध को सोख लेगा, पूरा दूध पी जाएगा ये suji. तो दस मिनट रख देते हैं। उससे पहले हमने इलायची पाउडर डाल दिया है, जो कि suji अच्छे से फूले तो उसमें इलायची का फ्लेवर अच्छे से चला जाए अंदर तक एकदम। तो suji हमने ये नहीं सोचना है कि मोटा है कि पतला है, कोई भी suji ले सकते हैं। तो देखिए दस मिनट बाद हमने देखा तो ये suji एकदम सूख गया है। और हमने आधा कप के करीब कोकोनट पाउडर लिया है, उसको हम मिक्स कर लेंगे इसमें अच्छे से। और इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करिएगा मसलते मसलते मतलब। तो देख सकते हैं इस तरह से आप लोग cake बनाइए, बहुत टेस्टी और बहुत आसानी से बन जाता है, झटपट, कम से बस ज़्यादा से ज़्यादा बीस मिनट लगता है इस तरह से cake बनाने में, न पैंतीस मिनट न चालीस मिनट, बिल्कुल बीस मिनट, बीस से बाईस मिनट लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। तो इस तरह से आप लोग भी अपने घर में बनाइएगा और हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा। तो अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा। तो देख सकते हैं बैटर एकदम परफेक्ट हो गया है, इसी तरह का होना चाहिए बैटर। तो इसको हम साइड में रखते हैं। इस आप लोग के पास अगर कोई कलर हो, जैसे food कलर, जो कलर आप लोग डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। ये हमारे पास ऑरेंज कलर नहीं था, अरे ऑरेंज कलर और ग्रीन कलर था, तो cake में वो सब कलर अच्छा नहीं लगता। क्रीमी क्रीमी कलर लाने के लिए येलो कलर डालना पड़ता है। तो येलो कलर नहीं था हमारे पास तो हमने हल्दी डाल दिया, एक चुटकी हल्दी पानी में घोल के डाल दिया। और इधर हमने कटोरी में बनानी है तो कटोरी में हम तेल लगा लेते हैं। सरसों का तेल नहीं लगाना है, रिफाइंड ऑयल लगाना है। ऐसा तेल लगाना कि उसकी खुशबू उसमें ना रहे। तो इस तरह से हम कटोरियों में पूरे तेल को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और ये हमने इनो लिया एक। जब सारा कुछ तैयार हो जाए तभी इनो डालिएगा। लास्ट में बस डालते ही तुरंत कटोरी में भरिए और जिसमें पकाना है उसमें डाल दीजिए। तो हमने अपने बैटर में इनो डाला, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथ से, ज़्यादा इसको मलना मसलना नहीं है, बिल्कुल खाली मिक्स करना हल्के हाथ से। तो देख सकते हैं इनो डालने के बाद हमारा बैटर कितना जैसे फूला फूला एकदम फ्लफी लग रहा है, हल्का हल्का ऐसा एकदम। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसको हम कटोरियों में डालेंगे। तो दो दो चम्मच हमने एक कटोरी में डाला। ये थोड़ा फूलता है, ज़्यादा नहीं फूलता है। आप लोग कटोरी एक उंगली जितना, मतलब एक इंच जितना छोड़ के पूरा भी भर सकते हैं। तो हमने पाँच कटोरियों में बनाया है। तो हमने मर्ची का दो दो इंच छोड़ा है इस कटोरी को। तो आप लोग ज़्यादा भरना चाहते हैं तो ज़्यादा भी भर सकते हैं। बस इंच के करीब छोड़ना है, ज़्यादा नहीं छोड़ना होता है। ये फूल फूलता तो है लेकिन उतना नहीं फूलता जितना बाकी cake फूलते हैं। तो इसमें हमने काजू और बादाम का कतरन डाल दिया। आप लोग टूटी फ्रूटी और जो भी डालना चाहते हैं ऊपर से किसी भी चीज़ से कर सकते हैं गार्निश। और इधर हमने कुकर रख दिया था, दो से तीन मिनट के लिए गर्म हो गया था ढक के। और इसमें इस तरह का स्टैंड लेंगे और रख के अपनी सारी कटोरियाँ इसमें सेट कर देंगे, देख सकते हैं। और कुकर का सीटी निकाल देना है। तो पाँच मिनट हाई फ्लेम पे पकाना है, उसके बाद गैस को एकदम मीडियम कर देना है, बिल्कुल लो एकदम। पाँच मिनट हाई के बाद एकदम लो। तो घड़ी देख के हमने पकाया था और उसके हिसाब से हमने पूरा बीस से इक्कीस मिनट लगा है, ज़्यादा नहीं लगा है। तो हमने खोल के देखा इसको तो ये अच्छे से पक गया है। और इसका पहचान है कि आप लोग चाकू हो और टूथपिक हो या कोई भी पहनना चीज़ हो तो इस पर डाल के और ऐसे चेक कर सकते हैं, एकदम क्लीन निकल जाए तो समझो कि पक गया है। और थोड़ा बहुत गीला है तो एक दो मिनट के लिए आप लोग बंद कर सकते हैं फिर से कुकर को।
तो हम तो पकाए थे तो हमारा पूरा टोटल 21 मिनट लगा था, उससे ज़्यादा नहीं लगा। आप लोग का 22 मिनट 25 मिनट भी लगता है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं लगेगा बिल्कुल भी, हम गारंटी के साथ करते हैं। तो इस तरह से cake हमारा पक चुका है और हम एक एक करके सारी कटोरियाँ निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं ये ठंडा भी हो गया है, मतलब बिल्कुल ठंडा नहीं, रूम टेम्परेचर पे आ गया है। तो इस तरह से चाकू लेके चारों तरफ से ऐसे घुमा देंगे। ये वैसे आराम से, बहुत आराम से निकल जाता है, वैसे कहीं कहीं चिपका होता है तो चाकू से घुमा देंगे तो बहुत आराम से निकल जाएगा। और देखिए इस तरह से हम सारी कटोरियों को निकाल देंगे cake से बाहर, cake को बाहर निकाल लेंगे cake कटोरियों से। तो देख सकते हैं cake हमारा कितना अच्छा बना है और ठीक ठाक फूला है, मतलब फूला तो है, जाली इसमें इतनी ज़्यादा पड़ी हुई है, मैं तोड़ के दिखाती हूँ आप लोग को। और ऐसा नहीं है कि एक कटोरी ही इतना अच्छा परफेक्ट निकला है, सारी कटोरियाँ एकदम बिल्कुल अच्छी और आराम से निकल गई है। तो देखिए एकदम हल्की, एकदम बहुत अच्छा cake बना था। तो आप लोग बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं बना के, और ऐसे घर में मतलब कोई गेस्ट वगैरह आए तो ऐसे छोटी-छोटी, इससे भी छोटी कटोरियाँ हो या कप हो उसमें बना सकते हैं। तो इसमें कितनी जालियाँ पड़ी है और कितना नरम है, देख सकते हैं आप लोग। तो इस तरह से आप लोग भी अपने घर में कटोरी केक बनाइए, कप केक, कटोरी केक, जो भी जिसमें बना देंगे वही बन जाएगा। तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये cake बनाने का तरीका आप लोग को कैसा लगा। तो मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।